नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. खूंखार आतंकी बगदादी को हाल ही में अमेरिका द्वारा मार दिया गया और इस ऑपरेशन का नाम कायला म्यूलर के नाम पर रखा गया। कौन थी कायला म्यूलर? आखिर क्यों इतने बड़े ऑपरेशन का नाम उस लड़की के नाम पर रखा गया? आइए जानते हैं वजह। 1988 में पैदा हुई कायला मानवाधिकार कार्यकर्ता थी। साल 2012 में कायला तुर्की और सीरिया के युद्धग्रस्त क्षेत्रों में काम करने के लिए पहुंची थी। 2013 में सीरिया के एलेप्पो में ISIS के आतंकवादियों ने उसे बंधक बना लिया। दरअसल एक बार एलेप्पो पहुंचने के बाद कायला को खतरे का एहसास जरूर हुआ था, लेकिन तभी ISIS ने उसकी कार पर हमला कर दिया और उसे बंधक बना लिया। ISIS के चंगुल में कायला के साथ बहुत जुल्म होता था। ऐसा बताया जाता है कि कायला के साथ कई बार बलात्कार किया गया और इन सब में खुद bagdadi भी शामिल था। बताया जाता है कि bagdadi ने म्यूलर के साथ जबरन निकाह किया था और उसके साथ बार-बार रेप करता था। कायला 18 महीने तक ISIS की कैद में रही। इस दौरान शारीरिक और मानसिक प्रताड़ना का शिकार कायला होती रही और आखिरकार 2015 में फरवरी के महीने में उसकी हत्या कर दी गई। कुछ लोगों का कहना है कि म्यूलर की मौत जॉर्डन की एयर स्ट्राइक में हुई। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि ISIS आतंकियों ने उसकी हत्या की। 2015 में कायला के माता-पिता को ISIS की तरफ से एक मेल भेजा गया। उसमें म्यूलर की बॉडी की तीन तस्वीरें थी। 10 फरवरी 2015 को म्यूलर के परिवार ने उसकी मौत की पुष्टि की। इस दर्दनाक मौत का बदला अमेरिका ने रात के अंधेरे में ऑपरेशन कायला म्यूलर से लिया और उस bagdadi को मार गिराया। जब कायला के माता-पिता को खबर लगी कि bagdadi मारा गया है, तब वे भावुक हो गए और उन्होंने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का और अमेरिकी सेना का शुक्रिया अदा किया। रिपोर्ट Akhbar Jagat. अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल Akhbar Jagat को सब्सक्राइब कीजिए।